श्री स्वामी नाराण भगवान नीजे अक्षर पुर्षतम महराज नीजे गुनातितानन स्वामी महराज नीजे भगजी महराज नीजे सास्त्री जी महराज नीजे योगी जी महराज नीजे प्रमुक स्वामी महराज नीजे महंत स्वामी महराज नीजे प्रमुक स्वामी महराज सताप्दी महत्सव नीजे त्रैमासीक आर्स्प्रवचन मालामा आप सवनु हर्दिक स्वागत छे जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता आ पंक्तिने समझवा एक प्रस्ण पुछवानु मन थाई कोई पन देश के तेनी प्रजानी महांतानों मापदंड कयो होई सके सत्ता, संपत्ति, सौर्य, संरक्षन, सुक्सगवड, संसोधन, ना तेनों जवाब छे नई तिकता एक भारतिय तरीके चुँ तमें कल्पना करी सको छो के आक्रमन कर्यावीना यूगो सुधी आपडा पूर्वजोए जगतना हैया उपर किविडिते पोतानों प्रभाव जमावयो हसे तो तेनों पन जवाब छे अजोड नेतिक ता थी औने अध्यात्मिक ता थी आओ अजोड अने अतुल्य भारत बे प्रकारनू छे एक बवगोलिक भारत अने बीजु सांस्कृतिक भारत बवगोलिक द्रस्टिये वीचार करिये तो बव ओचालोको जानता हसे के महाबारत कालमा भारत वर्षनू मान्चित्र कंधार्थी लई अने कंबोच सुधी विस्तरेलू तेथी आगल इरानना खोदकाम वकते बे राज्यो वच्चेना समाधानू संधी पत्र मडियू जेमा मित्र वरुण वगेरे देवतावनी साक्सी लखेचे अने ते संधी पत्र छे 5000 वरस पुराणू इतले के 1000 वरसो पहला भारतनी सीमाओ चेक इरानने पन ओलंगी गयेली अने इतले ज आ देशने गुरुहत्तर भारत कहवादू ए वकतनू सांस्कृतिक भारत एक एवु हतू तो टीबी मेकलोये बिजी फेबुरुआरी अधारसोने पांत्रीसमा ब्रिटीस पार्लामेंटमा आपेला विधानना आधारे समझी सकाई से तेने कहईू हदू के में भारत देशनू पुर्वथी पस्चीम औने उत्तर थी दक्षिन परीब्रमन करियू छे आ देश इटलो सम्रुद्ध छे औने ते देशना लोकोनू नैतिक स्तर इटलो बदू उच्चू छे के में एकपंड नागरिक एवो जोयो नथी के जे बिक्सुक होई के चोर होई मने नथी लागतू के आवो नैतिक औने सम्रुद्ध देशने आपणे जीती सकिये बारत देशनी आवी औने आथिये कई किटली विशेशताओ ए आजना प्रवचन मा आपणे माणवा नाचीए आजना प्रवचनना मुख्य वक्ता छे पुज्य अक्सर वच्छल स्वामी त्रई मासीक आरस प्रवचन मालामा तेमनू हर्दिक स्वागत छे पुज्य अक्सर वच्छल स्वामी है उग्णिसोने एक्क्यासिनी साल मा परंपुज्य प्रमुक्समी मारादना हस्ते दिक्षा ग्रहन करी त्यारबाद अमदावाद मा स्कूल अप्फिलोसोफी मा संस्कृत, तत्वग्नान, वेदान अने भारतिय संस्कृतीना इत्यासनू उंडान पर्वकनू अध्यान करीू साथे साथे गुजराती अने हिंदी सहित्य सर्जन मा जोडाया, अनेक संसोधनात्मक निबल लेखो अने पुस्तकनू लेखन करीू छे मंदिरो, जेने गुणे रिजा गिर्धारी, भगवान स्वामिनारेन अने अंत्योदे जिवा लोक प्रिय पुस्तकनु लेखन पन तेमने करियुँछे हाल, बिये पिये स्वामेन संस्ताना सामायकनु संपदन कारिय पन तेवो संभाडी रहाचे गंधीनगर अक्षरधां, दिल्ली अक्षरधां, अमेरिकामा निर्माना दिन अक्षरधां तेनी कोर्टीमा पं तेवो पोतनी अमुल्य सेवाओ आपि रहाचे अगाव आर्श प्रवचन मालामा पण तेवो द्वारा टेलिवीजन आस्तिर्वाद के अभीशाप पुज्य रविशंकर महराज, भारतिय संस्कृती, मानव जीवनमा मंदिरने आवेशक्ता, जोती सास्त्र अने वर्तमान जीवन, पुनर जन्म, तथा प्रेम सखी प्रेमानन जेवा विशैपर मनन्य प्रवचनो आपेलाजे संस्ताना विशाळ अने महत्वना कारेक्रममा तेवनी उदगोसक तरेकेनी प्रभावक रजुवाती आपडे सव महित गार जीए एवा, पुजय अक्सर वच्छल सामेने विननती करिये का आजनी आतरै मासिक प्रवच्चन माळामा पताना मनन्य वक्तव्यनो लाब आपे तेमना परवच्चन नो विशेई छे भारत, बहुगोलिक अने सांस्कृतिक अमदावस्तित पुझ्य अक्सर वच्छल सायने विननती करिये के परवच्चन नो लाब आपे गुणातीतोक्षरं ब्रह्म भगवान पुरुषोत्तमह जनो जाननिदं सत्यम मुच्यते भवबंदनात श्री स्वामी नारायन भगवान नीजै श्री अक्षर पुरुषोत्तमहाराज नीजै श्री राधा कृष्ण देव नीजै सियावर रामचंद्र भगवान नीजै उमापती महादेव नीजै श्री प्रमुक स्वामी महाराज नीजै श्री महंत स्वामी महाराज नीजै श्री प्रमुक स्वामी महाराज शताप्दी महोत्सव नीजै आजनो विशय छे भारत भवगोलिक अने सांस्कृतिक भारत नी गाथा गाथा करोड़ू भारतियों ना जीबना टेरिवे एक पंक्ति रमे छे जन गण मन अधिनायक जय है भारत भाग्य विधाता जय है जय है जय है जय है भारत नी आ जय गाथा कई आजकाल नी नवी न थी गवाती भारत नी आ जय गाथा हजारों वर्षों थी गवाई छे प्राचीन समय थी गवाई छे रामाइण वालमी की रामाइण मा भगवान श्री रामना मुखमा शब्दों मुखवामा व्याँ छे जननी जन्म भूमिष्च स्वर्गाद पी गरी असी आ जननी अने जन्म भूमी भारत यहमने स्वर्ग करता पण अधिक प्रिया छे महाभारतकार जेनु प्राचिन नाम तो जय ग्रंथातू ए महाभारतमा भारतनी गाथा आम गाये छे बिश्म पर्व अने दस्मो अध्याय अत्रते वर्ण इश्यामी वर्षम भारत भारतम एम कैने महाभारतकार केचे सर्वेशामेव राजेंद्र प्रियम भारत भारतम सवने प्रिय छे आ भारत अने के उचे आ भारत तो भारतनी भावगोलिक सिमावपन वर्णवे छे इदम तू भारतम वर्षे ततो हेम वतम परम हेम कुटाद परम चैवा हरी वर्षम तचक्षते हेम कुट परवत्ति लेने क्या क्या वापयलू छे भारत क्यां क्या पोंचे लूँछे आ भारत तत्र, पुन्या, जनपदास्तानी वर्षानी भारत आ एवु भारत छे जिया आएवा पुन्यकारी जनपदो वसे छे वसंती तेशु सत्वानी नाना जाती नी सर्वशा हो त्या अनेक प्रकानी जाती ओ वसे छे केवी जाती हो जे सत्वानी जे सत्वशील छे तो आउँ अद्भूत महिमागान महा भारतकार आस्थी पांच जार वर्ष पहला करे छे विश्णु पुरान द्वितियसकंध तुरुतिय अध्याय मा भारतनी जैगाथा के अलोकी गृते गाई छे अत्रापी भारतम श्रेष्ठम जम्बूद्विपे महा मुने आ भारत समग्र जम्बूद्विपमा श्रेष्ठ छे गायनती देवाहा किल गीत कानी धन्यास्तु ते भारत भूमी भागे आ एवू भारत छे जनी देवताओ महिमा गाथाओ गाई छे जनी देवताओ गीत गाथाओ गाई छे अने ऐम केछे दन्यास ते ऐमने धन्यां छे जमनो भारत मां जिन्मत वोचे केम एनुकारण बना आपेछे श्रीमत भागवतमा देवताओ स्तूती करेचे ने भारतनी जैगाथा गाईचे पंचम सकंध अने ओगनिस मौध्याई एमा देवताओ केवी ते गाईचे भारतनी जैगाथा एत देव ही देवा गायनती देवो गाय चे अहो अमी शाम, किमकारी शोभनम, प्रसन एशाम, स्विदित्त स्वयम हरी ही आ येवु भारत चे के ये लोको किटला भाग्या शालाई चे के जमने भारत मा जन्म प्राप्त थे हो चे अने देवताओ पान भारत मा जन्म लेवा माटे जंखना करिये छिए कारण के स्वयम परमात्मानी आराध ना करवा माटे उपास ना करवा माटे संपोन ब्रह्माण मा देवताओ ना मते भारत जिवु कोई पवित्र स्थान न थी भारत नी जैगाथा एक प्रसिद्ध सुक्ति मा अपड़े सामड़िये छिए दुरलबं भारते जन्म मानुश्यम तत दुरलबं भारत मा जन्म प्राप्त थवो इप बहुँच दुरलब छे अनि एमा पन मनुष्य जन्म प्राप्त थो अथ्वा मनुष्यता प्राप्त थवी बहुत दुरलब बाबत छे हाँ आब दी जैई गाथाओ तो हजारों वर्ष प्राचीन छे हजारों वर्षों थी गवाई छे आभी तो अनेक जैई गाथाओ टांकी शकाई तेम छे प्रुष्थो विश्वनावा विद्वान लोको ना अवतरनों थी उभराई छे प्रसीद जर्मन विद्वान जोर्ज फ्रेडरिक क्रुजर एक अध्भूत बयान आपे छे if there is a country on earth which can justly claim the honor of having been the cradle of human race मानव जातीना पारणा तरीके कोई पन पोतानों दाव करीशे के तेम होई आज समग्र पुथ्वी मा तो एक है छे that country is assuredly India एक भारत छे अने एवू भारत के जेना ग्नान ना विकास नो लाब समग्र विश्वने प्राप्त थेवाँ छे मानव जातीना पारणा छे भारत आतो जर्मन विद्वान केछे एवाज भीजा प्रसिद्ध जर्मन विद्वान जे बृतनमा ऑक्सफोर उनिवसिटीमा बॉर्डन चेर्ना चेर्मेन थायाता मैक्स मुलर फ्रेडरिक मैक्स मुलर what India can teach us or India what it can teach us a Pustaknyander मैक्स मुलर लखे चे if I were to look over the whole world to find out the country most richly endowed with all the wealth power and beauty that nature can bestow in some parts a very paradise on earth I should point to India if I were asked under what sky the human mind has most developed some of its choicest gifts has most deeply pondered on the greatest problems of life and has found solutions I should point to India है इत्ले के भारत है के वह देश्च छे के कदाश कहने मने कोई पुछे आ मैक्स मुलर के छे कदाश मनें कोई पुछे के जहां मानव मस्तिशकनों, मानव विद्यावनों सवथी वधारे विकास थयों, बुद्धिनों जहां सवथी वधारे विकास थयों होई एटलूज नहीं, जहां जीवनना गहन मां गहन प्रश्णों पर उन्डू चिंतन करवा मावियु होई अने तेना उत्तरप्रण प्राप्त थया होई, तो ते मात्र भारत छे अमेरिकन विद्वान विल्डूरान नी याद आवे छे विल्डूरान एक एवो विद्वान अमेरिकन विद्वान के जहने विश्वनी यात्रा करीने विश्वना इत्यास उपर विश्वनी संस्कृत युना इत्यास उपर अग्यार वोल्यूम लख्याचे दस हजार करता वदार पुरुष्टो लख्याचे आँ अमेरिकन विद्वान तो अने इनो प्रथम भाग छे आवर ओरियंटल हेरिटेज आप उस्तक नियंदर विल्डुना अद्भूत बात लख्याचे विल्डुना लख्याचे India was the motherland of our race and Sanskrit is the mother of Europe's languages she was the mother of our philosophies mother through Arabs of much of our mathematics mother through Buddha of the ideal embodied in Christianity mother through the village communities of self-government and democracy mother India is in many ways the mother of us all mother Bharat ए अनेक द्रष्टिये आपना बद्धानी माता चे और कई-कई द्रष्टिये भारत समगर विष्वनी संस्कृतिनी माता चे एनी वाद बहु विस्तार पुरुक विल्डुनाट आप उस तक मा वर्णा वे चे फ्रेंच विद्वान रोमा रोला आपने अलग-अलग द्रष्टि कौन थी अलग-अलग विद्वानोंनी बात करी रहा चे रोमा रोला ए फ्रेंच इत्यासकार ने फिलोसफर लखे चे लग चे एंडिया इट ले के आदी समय थी जार थी माना स्पोताना अस्थित्वाना स्वपन जो तो जो जो स्वपना निरक तो थो त्यार थी लईने भारत एक एवू स्थान चे मैं थोड़ा क्विद्वानों निवाद करी आवा तो अनेक विद्वानों नाम टाकी शकायतेम चे प्रसिद्ध स्कॉलर्स चे अबदा जेमा प्राचिन स्कॉलरों पन चे मद्ययोगिन पन चे अर्वाचिन पन चे प्राचिन नाम लेवा होई तो ग्रीक विद्वान स्ट्रेवो तमे लेई शको ग्रीक विद्वान के रोमन विद्वान एरियन लेई शको के तमें मेगस्थनिस्नी डाइरियो लेई शको अरेव्यन विद्वान अल बीरों ने लेई शको चाइनीज विद्वानों जे भारतनी यात्राय आवेला एवा यू एन संग के इत सिंग के फाहियान नीवात नमे लेई शको अरवाचिन्य मध्ययुगिन विद्वानों मा विजावा अनेक नाम हो मेरी शकाई अमेरिकन विद्वान मार्क ट्वेंड लेई शको जने अमेरिकन सेज पॉइंट के वाम आवता वाल्ट विटमेंट नमे लेई शको जापानी स्कोलर प्रोफेसर नाकामूरा लेई शको इटालियन स्कोलर सिल्वियन लेवी नू नम नमे लेई शको अने ब्रिटिश विद्वान आरनोल्ड टोयन बी नू लाम पन लेई शको अस्ट्रेलियन विद्वान एल बाशम नू नाम पन लेई शको अने जगविख्यात विगिनानी महा मनिशी आलबर्ट आइंस्टैन नू नाम पन लेई शको अब आ केट किटला लोकोई भारत मी जय गाथाओ गाई छे पन एक सवाल थाई छे आ कईू भारत कया भारत किया लोकोई जय गाथाओ गाई छे मेके माँ वो सवाल करो करण के भारत एक नहीं भारत बे छे एक भारत छे भावगोलिक भारत अने बीजू छे एक चैतसिक भारत जेने आपने सांस्कृतिक के आध्यात्विक भारत कई शक्ये आप बे भारत मां थी कया भारत में आपधी गाथा वो गवाई छे भौगोलिक भारत ने तो आपने सो जानिये छे जे बत्रिश लाख सत्याशी हजार चोरस किलोमीटर मां व्यापेलनू छे हिमालाई थी मांडी ने दक्षिन मां घुगवता समुद्र काठाव सुधी एक विशार द्वीप कल्प सुधी कन्याक हुमारी सुधी व्यापेलनू छे अने सबा अबज करता वधार वस्ती ने धारण करीने विश्व मां आजे सवन आकर्षन नू केंद्र बन्यों छे एक भवगोलिक भारत चे पने एक विजू सांस्कृतिक भारत चे आध्यात्मिक भारत चे आजे विशेश रुपे ए भारत नी वात करवी छे आलोकोई जे जैगाथाओ गाई छे या भवगोलिक भारत नी जैगाथाओ तो गाई छे पने भवगोलिक भारत द्वारा जे सांस्कृतिक भारत नी चेतना तेनी सुवास चारे बाजू प्रसरियती तेनी जैगाथाओ गाई छे आपनू रदय गौरों थी चलकाई जाए आपनी छाती खरेकर फाटू-फाटू थाए इवी ये बदी जैगाथा हो छे इस सांस्कुरुतिक भारतनी जैगाथा हो छे वह गोलिक भारत करता सांस्कुरुतिक भारतनी सीमाओ एम कईशा कहे के इस सीमा तीत छे इने कोई सिमाढाओद न थी इतले के विश्व समस्तमा भारतनी एस सांस्कुरुतिक ये अध्यात्मिक भारतनी चेतना तमने जुआ अमरुषे तम एम कईशा को के पस्चिमा चेक दक्षीन अमेरिका थी लईने पूरो मां छेक न्यूजिलेंड सुदी ए सास्कोतिक भारत अने आध्यात्मिक भारत नी सुवास अनुभवाई छे अनेक रितिये सुवास अनुभवाई छे स्थानिक रित्रिवाजों मां अनुभवाई छे त्यानी परंपराओं मां अनुभवाई छे त्याना स्थानिक इतियास नी तवारिखों मां जोई शकाई छे त्याना शिल्प, स्थापत्य, चित्रकला वगेरे कलाओं मां जोई शकाई छे अने विजी अनेक रिते ए जोई शकाई छे आजना व्याखानमा थोड़िक तेनी जलक जोवी छे परन्तु एक पहलाम पहलो सवाल तो ये थाई छे के आज सांस्कूतिक भारत नी सुवास आठले दूर सुधी पहुंची के भी लिते हाँ स्वाभाविक छे के ए सांस्कूतिक भारत नी सुवास त्यां सुधी पहुंची होई तो तेना माटे कोई चोकस प्रयास करवा मावे होई बारत तो एक भोगोलिक सिमा धरावत देश छे तो दुन्या ना छेडे छेडे आ सुवास प्रस्रावना लोको कोन हता आ ए जमाना नी वाद छे जारे आजना जेवा कॉम्युनिकेशन साधन होनोता आ ए जमाना नी वाद छे जारे आजना जेवा वहानों बंड़नोता हवाई मुसाफरी नो यूग बंड़नोतो तो केवी रिते आप भारत नी सांस्कृतिक सुवास विश्वमा छेडे छेडे सुधी पहुंची अहीं एक चोखवट करवी बहुँ जरूरी छे के भारत है के हिंदु दर्मे के भारतिये संस्कृतिये पोतानी संस्कृतिक आध्यात्मीक के बहुतिक सीमाओ विश्थारवा माटे क्यारे पन कोईना पर आक्रमन करियो न थी हा भारत नी अंद्रों अंदर घणी बती लड़ायो थाई छे कणाबदा युद्धो पारंपरिक रिते अंद्रों अंदर थाया छे पन भारत अन्य देशो पर चड़ाय करी होई एउ तमनी क्यारे जोवानी मड़ा इतिहास माँ अने करे पन के वी रिते काण के भारत नी त्रण बाजु दर्यो अने एक बाजु उत्तुंग हिमाले सैन्य लईने जाई पन के वी रिते तो पछी भारत सांस्कृति क्रिते आध्यात्मी क्रिते विकस्यु केविदे चारे तरफ तो एनु कारण इतियास जापे छे जवाब इतियास आपे छे सैन्य के सैनी को द्वारा नहीं परंतु चार माध्यम हो द्वारा पहलु माद्यम भारती रुशियों साधुसंतों और भिक्षों नी यात्रा ओ द्वारा जमकि अगत्य रुशी दर्यों पी गया था दर्या ना मोजाओ पर सवारी करें दुनिया ना छेड़े चले जही शक्ता था अनि अगत्य रुशी एक वखत विदेश यातलाकरी ने पाचा आवया त्यारे इमना स्वागत माँ एक अजार स्तंबुनू मंदी रच्वा मावियू एवो उलेक शास्त्रों माँ प्राप्त थाई छे तो हाँ आवा रुशी ओ द्वारा ठेर ठेर भारत नी सुवास प्रसरी बीजो एवो एक आया मतो एव विद्वानों ने ब्रामनों नी यात्राव द्वारा जेमके कौंडिन्य नामनों एक ब्रामन ए दक्षिन एश्या ना देशों माँ गयो उतो आने त्या एने दक्षिन एश्या माँ खंबोडिया जवा देशों माँ भारतिये संस्कृतिनी सुवास प्रसरावी त्रीजू वेपारियो द्वारा जेमके कांजी मालम भाटियो आतो एक उधारन छे वास्कवडी गामा जारे ए आफरीकाना दर्यवामा अठवायो त्यारे एने पोताना करता अनेक गणू मोटू जहाज जोईू अने एक कांजी मालम भाटिया नू जहाज जतो जे मांडवी बंदर नो गुजराती वेपारी हतो एने छेक दक्षिन भारत मा काली करसुदी लेया वेलो वास्कवडी गामा ने तो आवा वेपारी हो पोताना वहाणो लेहने छे क्या ना क्याहीं कहुंसी वर्ता था अने एनू एक प्राचीन प्रमान पांच जार वर्स पहला नू एंशन पोट प्राचीन मा प्राचीन बंदर एक गुजरात मा लोथल काठा आवेलू छे लोथल मा आवेलू छे जे एक्सकेवेशन द्वारा प्राप्त थी चुक्यू छे लोकों ने घणाने एम लागतू हो शे का लोथल एक दरबा एकज बंदर गाह आशे अत्वा एकज आउँ जहाजनू बारू हो आशे ना इतियास मा शोधायू छे प्राचिन भारत मा आवा गुजरात मा अज बार एक बंदर होता जे क्याना क्याए वहाणों ने पोचारता आता ने वेपारो इना द्वारा चलता आता तो आत्रीजू माध्यमतू वेपार योद्वारा और चोथू माध्यमतू कलाकारो और स्थापति योद्वारा क्या ना क्या भारती और स्थापति पहुंचिया तो आलो को है विश्व बर्मा प्रवास करें जानना जोख में प्रवास करें पन जहां गया तिया पोतानी संस्क पुर्वाने पश्चिमा भारतियों ना जहाँ जो दर्याना मोजाओं पर शाशन करता था एमें केवध था थी एवो समया तो के जारे यूरोपियों नोने हजो तू होड कामा पन तरता आवड़ियों नो थू अने ए समय भारते केवा विराट कदना जहाँ जो विक्सा भ्याता एक प्रसिद्ध अमेरिकन एंथ्रोपोर्जीस्ट डॉक्टर रोबर्ट हैं गेलडर्ण ए सिविलाइजेशन ओफ एंशेंट अमेरिका नामना पुस्तक मा नोन देशे के कोलंबस पहला कोलंबस अमेरिका मा सवप्रथम गोयम केवाई छे बड़ कोलंबस पहला एक हजार वर्ष पहला बाहरत मा एवा वहाणों विक्सी चुक्या आता कि जे ट्रांस पैसेफिक वोयेज करी शके त्रीजी शताब्दी मा एले के आज थी अडार सो वर्ष पहला वहाणों मा घोडा भरी भरी ने एक्सपोर्ट कराता था भारती घोडा ओ छेक चिनना दर्या काठे शांगाई सुधी जता था भारती वहाणों और त्या थी पन दूर दूर सुधी भारती वहाणों खेप मारता था और एणे को उल्लेक करियो छे कि चोथी श्रताब्दी मा चीन थी फायान भारत आवेलो और भारती ने चीन पाचा जओ तो ये तो जमीन मारगे चालतो चालतो आवेलो और पाचा जओ तो तो तेने खबरपड़ी कि वहाणों चीन जाई से छेक शांगाई सुधी जवान आशे एटले एब भारती वहाण मा बेठो पणि जे वहाण मा बेठो एवाण किटलू मोटू हतू आवाच्चा आज थी सत्तर सुवर्ष पहलानी एवाण किटलू मोटू हतू कि जमाँ बसो तो खलासी हो हता तो पैसेंजर्स किटला आशे आवा अनेक उदाहरणों इत्यास्मा टंकाएला चे तमने जानीन आश्चरिय था शे किटला बधा प्रमाणों मले चे किटला भारतियों ना वहाणों किटला विराट कक्षा नाता जमके मंगार ना महाराजा सीवा लता अने नों पुत्र प्रिंस विजय ए राजवलाई नामनों एक वहाण लईने समुद्रमा फरवा निकले होतो क्या सुदी तो छेक इंडोनेश्या सुदी गयलो अने एना वहाण माँ 700 पैसेंजर्स लईने गयोतो इस विशन पुर्वे 300 माँ शंख जातक नामना गरंथ माँ एक एवा वहाण नी वात इतियासना द्रश्टी कौन्थी नोंध्वा मावी छे के जे वहाण 1200 फूट लांबू 900 फूट पौडू अने 120 फूट उंचुआतो एक समुद्र वनिज जातक माँ एवा वहाण नी वात छे कि जे माँ एक हजार नी वस्ती दरावतु आखु गाम समुद्र माँ मुसाफरी करवा निकले दूँ आर्केोलोजीकल एविडन्सीज पाण आवा वहाणों नी साक्षी पुरे छे तमें सांची ना तोरणों जोओ के मुंबई नी कानहरी के उसना शिल्पो जुओ के इंडोनेश्यमा बोरोबुदुर ना शिल्पो जुओ एवा ठे ठे तमने आर्केोलोजीकल एविडन्सीज मा वहाणों जुओ जुओ अजन्तानी गुफावों मा वहाणों चित्रोपन जुओ अणे युक्ती कल्पतरु नामना संस्कृत ग्रंथ नी अंदर आवा अनेक प्रकारना वहाणों ना निर्माननु सायंस अनी टेक्नोलोजी एनी विस्तार्थी चर्चा करो मा वी छे अने प्रसिद्ध भारतिये विद्वान लोक्टर राधाकमुद मुखर जी एमने अनों पर मोध संसोदन करियो छे केवा केवा प्रकारना किटला आचिन समयमा बनता था अब दी वातोंनों सार एए छे के हजारों वर्षों थी भारतियों समुद्रना मोजावों उपर सवारी करी ने दुनिया भरमा घुमी वले आता अने परिणा में भारतिये संस्कृतिनी सुवास चारे बाजू प्रस्रियती जुद्ध के धर्म वर्तनी कुसेड विना क्या-क्या भिलायती भारतिनी सुवास क्या-क्या भिलायती भारतनी चेतना जुवा नक्षों एक द्रश्टी करवा नक्षाव पर मद्य एशिया छेख इस्विशन पुरवे बिजी शतापदी थी मद्य एश्या मां चीन औने रश्या सुधी भारतियों नी मंड़ियों घुमी वड़ी आती अर्बस्ताना रणमा इजीप्त औने इसराइल सुधी तो ए समय दरम्यान पस्चिम उरोप मां ग्रीक औने रोमान एम्पायर सुधी भारतियों पहुँच आता अने पस्चिमा छेक लेटीन अमेरिका सुधी दक्षिन अमेरिका सुधी इलेके पेरू, मेक्सिको, छेक एस्टेक ने मयन संस्कृती सुधी भारतियों पहुँची वड़े आता ग्रीक इतिहासकार अने फिलोसोफर स्ट्रेबो ये इस्विशन पहली शतादी मां नोंदेश्या के इस्विशन पूर्वे एकसो त्रीस थी लेए ने भारत ना लोको छेक रोमन सामरा जना आर्मेनिया मां पोतानी वसाहत वसावी चुक्या था दक्षिन अमेरिका मां पेरू खातेना अमेरिकन एम्बेसेडर आने जे एकवखत अमेरिका ना रास्टर प्रमुखनी चुक्री ना उमेदवार पन हता येवन प्रसिद लेखक पन ए माइल्स पॉइंट डेक्स्टर एने एक अद्बूत स्टेट्मेंट आप्यों छे एमने कहूं छे के अमेरिकानी प्राचिन जाती अने संस्कृती ए भारतिय संस्कृती नू एक एक्स्टेंशन छे कोलम्बस अमेरिका मां भुलो पड़ियो आ माइल्स पॉइंट डेक्स्टर कहे छे कि अमेरिका मां कोलम्बस भुलो पड़ियो अने अमेरिका मां त्यानी जाती जोई एने इंडियन्स तरीके उडखावया ये नी भूलनोती हकिकते ते पैसफिक महासागर्ना आचेडे भारत साथे एवी एक लोय अने सस्कृतिनों संबंध धरावती प्रजा आती जे मा भारतनी प्रजानू स्थानिक प्रजा साथे नू मिश्रन जोआ मर्थोतों रित रिवा जोती मांडी ने बधी द्रश्टिये मेक्सिकन फोरेइन ओफिस द्वारा एक डोक्यूमेंट प्रकाशित करवा मा आवेल अने एमा प्रुष्ठत्राण उपर नोधवा मा आवेलूं के जेनो पाचर थी अमेरिका तरीके परिचे आपा मा आवेल ये अमेरिका अने पाचलती जे बौध भिक्षु बनेला इवा श्री चमनलाल जे मने 40 वर्ष सुधी आ विशेमा उंडू रिसर्च करेलू अने पछी एमने एक हिंदू अमेरिका नामनू पूस्तक लखेलू अने विजु क्रेडल आफ कल्चर्स नामनू पूस्तक लखेलू एमा एमने एक अद्भूत स्टेट्मेंट आप युछे, I can claim now to have proved my theory of Hindu colonization of America, the stones in every kodran of America speak of ancient Hindu culture, अमेरिका माँ खूने खूने तमने भारती ये संस्कृतिना स्मारको जुआ मड़ शे, एम कहीने तेवो दक्षिन अमेरिकानी एस्टेक संस्कृतिना किटला कुदाहरणों टांके छे, मीट्स ओप प्री कोलंबियन अमेरिका नामना पुस्तक माँ एना लेखक मेकेंजी नों देशे, एलखेशे, the doctrine of ages, एलगे भारत माँ आपने चार युग नी वाद करिये छे, मेक्सिको माँ आ चार प्रकान युगो आच्छुदी चालता था, द्वापर कली त्रेता के सत्युग, आ चार युगो ना नाम, एलो को एना भाषन तर करिने, ए युगो नू प्रवर्तन करेलू, एस्टेक संस्तुती ना अमेरिको नो, ए आ चार युग मां मानता था, एटलू ज नहीं, भारत नी प्राचिन रमतों पन त्यां जुआ मरती थी, जेम के 25 सी, भारत मां 25 नी रमत आजे पन उत्तर भारत मां रमाई छे, लेटीन अमेरिका मां आजे पन एवीज रमत रमाई छे, जिन्नों नाम चे पतोली, रोबर्ट हें गिल्डन अने डॉक्टर गोर्डन एफ एकहोम, आप बे एवा एंत्रोपोलोजिस्ट हो छे, के जेमने अनेक पुरावा आपी ने, एम सिद्ध करी बताएवू छे, के दक्षीन अमेरिका साथे, भारत ने बे हजार वर्ष्ती संबन छे, एमने शब्द वापर होचे, कल्चरल लिंक, भारतिय कला, अने स्थापत्य मां कमल विपूल मात्रा मां उप्योग थे होचे, आपने जानिये चे कि कमल आपनू पवित्र प्रतिक छे, तो आज रिते मेक्सिको मां तमने ठेर ठेर कमल नो, के कमल पत्र नो, आर्ट, आर्किटेक्चर ने लिट्रेचर मां अदल सर्खिरीत उप्योग थेलो जो आमाड़े चे, इतला आ बे अंत्रोपोलोजिस्ट वाइम के छे, के सच अ कॉंबिनेशन अप हाइली स्पेसिफिक डिटेल्स के नोट बी एक्सिदेंटल, आकोई अकस्मा ते बनीद न शके, अध्या बारत मां अध्या बारत मां वीदी शमास थड़ा वेलो छे, एनि बेठी नकल तया जो आमाला आचे, क्यारनू, सेकंड सेंचुरी एडी, आध्थी, अधार्सो के 1.21 वर्स पहला नवाश्जील पर जो आमाला चे, आध्दल के वीदे समान ता होई शके, भारतियों त्यां पहुंची आता नेनी ये सुवास आवा तो अनेक उदाहरनों दक्षिन अमेरिकानी मैस संस्कूरुतिना स्थापत्यमा जोआ मड़े छे त्याना मेहलोमा जोआ मड़े छे, त्याना धर्मस्थळोमा जोआ मड़े छे हिंदुआने बहुत आर्किटेक्ट्चनु प्रतिभीम स्पष्ट पने जोई शकाई छे साची थी लईने सेंट्रल अमेरिका सुधी आखली बदी समानता के जिते होई शके पैटरंज मां डिजाइनों मां मेकसिको ग्वाटामाला पेरू बॉलीरिया आ बधा देशों मां जे मुर्तियों खोदकामां मली आवी छे ये पन भारतिय देविदेवताओनी मुर्तियों छे जमाँ शीव गणेश इंद्र सुर्य हनुमान विष्णु अने खासकने कुर्मा वतार आपती केवी ते साम्यताओ जोवा मड़े आ मुर्तियों नी उपास्टना थतियश एक समय या पने चोकस जोवा मड़े अने आजे पन तेनी उपास्टना चालू छे पेरुनी जे इनका संस्क्रूती गणाती ती एमा गणेशना मंदिरो जोवा मड़े छे मेक्सिको सिटी माँ टेंपल ओप डिएगो रियेरा माँ थी गणेशनी मुर्ति जे मलीली छे ए तिया मेक्सिको माँ दर्शनार थे मुकवामा आवेली छे अने मेक्सिको ना नेशनल म्यूजियम ने अंदर त्याना पुरा तत्वक हाता है मुर्तियों मुखेली छे देवियों नी मुर्ति मुखेली छे आश्चर निवाते छे कि आबदी मुर्तियों छे एमा भारतिय दो भारो बार देखाई छे पर चेहराओ मेक्सिकन बनेवा माव्या छे जेमके विश्णों नी मूर्ती इमा शंक चक्र गदा पद्म तमें जुओ ले तमने ख़वर पड़ी जेका विश्णूत छे परंतु चेहरो मेक्सिकन इंद्रा ने वामन नी मूर्ती त्या इन्या लक्षनों पर थी उलखी शकाए मेक्सिको ना नेशनल मुजियम मा छेज पंचेहरो मेक्सिकन तो आब अधी भारतिय संस्कृति नी उपास ना पद्धति नू त्या प्रतिभीम जोई शकाए छे आज ती शताब्दियों पहला दक्षिन अमेरिका मा मेक्सिको सिटी मा मोटा मा मोटू भगवान शीवनों मंदिर बनावा मा आविए तो आज ती पांसो वर्स पहला ये जे मंदिर बनावा मा आविए तों एक टलू विशाड आतों एनुँ प्लेटफोर्म जेना पड़े पोडियम कहिए ए एटलू विशार पोडियम हतू के जेना ओपर त्रण हजार देवदासियों नृत्य करी शके जो के पाचरती स्पैनिश लोकोई आक्रमणों करीने मंदीने द्वस्त करी ना क्यों पड़े ना आउशेश हो आजे पन जोई शकाई छे सेंट्रल अमेरिकाना टीकल नामना नगरमा एक प्रसीद्ध मंदीर छे एने तमें आजे जोवा जाओ तो तमने एम लागे के तमें मदूराना मिनाक्षी मंदीनी कोपी त्यां जोई रहा छो अके भी ते थे शके इटलेज प्रसिद्ध अमेरिकन आर्केलोजिस्ट एजी स्क्वायर एम लखे छे के भारत ना अने दक्षीन अमेरिकाना देशो ना बव या भारको ना तमें आंतर बाहिया स्वरूपोनू संशोधन करो तो तमने चोकस जनाए के दीज बिल्डिंग्स कोर्सपॉंड वित ग्रेट एग्जेक्टनेस तो दोज अफ हिंदुस्तान तमने चोकस देखाई के आप बने मा किट्लू मुदू साम्या से मजानी वात है छे कि रीत रिवाजो मा पड़ साम्या एस्टेक संस्कृती मा दक्षेन अमेरिकानिया संस्कृती मा बाड़क ना जन्मति लेने अंतिम संस्कार सुदी अने गुरुकुड शिक्षन सुदी नी सोल संस्कार नी बाबतों मा पन गणुमदू साम्या से पेरु मा तो रामा इनने महा भारत नी कवीताओ प्रचलित छे अने मात्र आब दू नहीं पन ड्रेस भारतिय वेश्बुशा भारतिय र अने हिंदु दर्मनी अमिट छाप आ देशों मा जुआ माड़ाए छे धार्मिक मानियतों मा तमने जानी ने आश्चेरे थाशे के पेरु मा जनोई पेरवानी रीत पन आपन जुआ माड़ाए छे हेटलुद नहीं आपने त्या जारे यगनोपवी थेले के जनोई आपनाम आवे त्यारे बहुँ दामदुम थी एनो उत्सव करवा मावे छे एवीज दामदुम थी आजे पन पेरु मा जनोई आपनाम आपनाम आवे छे अने मजा नीवाद तो है छे कि आपने त्या ब्राह्मन ने जनोई आपनाम आवे त्या ने कोवपीन धारन करवाम आवे पेरुमा आजे पन कोवपीन अने मेखला भारतियों नी जेमज धरान करवाम आवे छे अने एटलूज नहीं त्यानी स्थानिक भाषा मां तमें द्रश्टी करो तो भरपूर शब्दों तमने संस्क्रूत ना जोवाम मळे आवा तो किटला बदा देशों नी वात वोचे कोरिया, जापान, विएटनाम, कमबोडिया, थाइलेंड, म्यानमार, इंडोनेशिया, चाइना, रश्या, ग्रीस, इटाली, आयरलेंड, जर्मनी, अपगानिस्तान, इरान अने किटला बदा देशों नाम महीं टाकी शकायतेम छे, ठेर, ठेर, विना युद्धे, विना सैन्ये, भारती ये संस्क्रूतिनी सुवास फेलाया दी थोड़ाक देशों नी एमाती अहीं आपने विगते बात ले लिए, आपने भारती धिमेदी में पुर्व देशा तरब खसता जिये, अने एक एक देशों नी बात लेता जिये, बर्मा, म्यानमार, पुर्वे बर्मा जनू प्राचिन नामतू ब्रह्म देश, पन जार्थी ब्रिटिश शाषन त्यां आवियू, त्यार थे ने ब्रह्मदेश बोलता नोत्वावड तो ब्रह्मा देश नमने नाम करिए बर्मा, आप ब्रह्मदेश नू नाम ब्रह्मदेश एज सुचवे छे, कि बारती ये संस्कृती, कि भारती ये वेदान्त नी ब्रह्म तरिके न इस नामप आतवायो नी सुववास ये देश ना माहे तूपसरी चुक्किनी बाहर्तिय वयदान्त नी क्ली मूटी असर अशे आ देश उपर हिंदू संस्कृति नी केट्ली मूटी असर अशे पाचर्ति बौध संप्रदाइच यां विशेश विकसियो समराट अशोक ना समय मा उत्तम और सोण नाम ना बहुद साधुओं ने तेम नाई धर्म प्रिचार माटे मोकल्या त्यार्थी आईया भारतिय और हिंदु सांस्कृतिक असर नी साथे साथे बहुद धर्मनों प्रभावपन विशेशुरूपे छवायो आम छता म्यानमार मां आजे पन हिंदू परंपराने अनुसरी ने दिवाली उजवाईचे अने दिवाली नी तिया जाहे रजा होईचे आजे पन लाखो गरोमां इंद्रनी पूजा थाईचे जेनू बर्मीज नाम ठाइग्या मीन छे आजे पन लाखो घरो मा त्या सरस्वतिनी पूजा थाई चैने खास करी ने परिक्षा पेला घरोगर सरस्वतिनी पूजा थाई चैने बाल को विद्यार्थियो सरस्वतिनी पूजा करे चैने त्या विद्यार्थियो परिक्षा पेला सरस्वतिनी पूजा करवानू चुकी ग बर्मा मा थाईए चे त्यान विष्वनू नी पूझा थाईचे त्यानू बर्मीज नाम् विष्वनू दः पर्मीज वा नाम थी थेखच भेटेर शीवन विष्वनू पूझा इतिया सेम केछे के बर्माना प्राचिन शेहर बगान मा अग्यार मी थी तीर मी शुताप दी दर्म्यान त्याना स्थानिक राजा होए दोस हजार करता वधारे नाना मोटा धार्मिक स्थडों अने मंदिरों नुद निर्मान करियोतु अने मात्र मंदिरों नुद निर्मान करियोतु एटलू ज नहीं त्या संस्कृत अने आपनी प्राचिन पाली भाषा एनू एटलू दू महतवातु के मोटा भागनू साहीत्य बर्मी बाशामा पछी लखायो पहला तो एट संस्कृत ने पाली महतु एटले आजे पान बर्मी भाषामा एना शब्द भंडोल मा पाली अने संस्कृत भाषानू भारो भार भारन जोवा मड़े छे रंगुन नो त्यानो जे पेगोडा छे ए त्याना मंदिने पेगोडा के छे ए श्वेद गोण पेगोडा या जे जग प्रसिद्ध छे अने बर्मा मा जे बुद्धनी म पुर्तियों जोवा मड़े छे जेनामा भारतिय ता भारो भार देखाये छे एमा एनी भुमी स्पर्ष मुद्रा बुद्धनी ते ठेर ठेर जोवा मड़े छे अने भारतिय स्थापत्य ने भारतिय शिल्प नी असर तेमें भारतिय चित्रकला नी असर पान त्या थिनुर प्राची नामं देखाय छे तेमच्टा हजु पटिया हं हिंदू संस्क्रोथeteận के भारतिय संस्क्रोथे नहीं है चीनी साहीत्य पन प्राचिन समय थी मलाई देश मा एलेके मलेशिया मा भारतिय तानों के भारतिय संस्कूतिना प्रभावनू भरपूर वर्णन करे छे मलेशिया मा दरेक राज्य त्या ना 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 रजवाडव अथा ना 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 रज्जिय अथा इत दरेक राज्य मां सदियों थी ब्रामणोंने सन्मानी अस्थान तो अने इस्वी सन्नी शर्वातनी सदियों मां भारते बेपारियों त्यां जाता त्यांनु खासकरने केडा बंदर त्यां भारतियों नी मुलाकातों वारमवार थती अने एना कारने त्यां भारतिये ता भारो भार देखाई छे त्यां भारतिये विद्वानों पहुचिया आता एना कारने त्या शिलालेखो जे मली आविया छे एमाना साथ शिलालेख संस्क्रूत मा लखाएला छे जेमा संपूर्ण भारती तानों महिमा आपन जोवा मड़े छे एटलू जी नहीं विश्णू, शीव, शिवलिंग, नंदी, दुर्गा, पार्वती, घणेश अब अधी मुर्तियों त्यां आर्कियो लोजी एलेके पुरा तत्व माँ प्राप्त थाई छे आजे पन एनी पुजा तो थाई छे पन क्या सुधी के त्यां कोई रोगिष्थ व्यक्ति होई तो एनी सारवार मां त्यां मंत्रवडे शीव नी आराधना करीने एनी सारवार करवा मावे छे अने कोई घरनों निर्माण थाई तो घरना निर्माण यलेके गुरुह निर्माण ना प्रारव मां पन शीव पुजा करव मावे छे रामाईन पन ज्या खुब व्यापेली छे मारे एक वस्तु केवी जुए कि आखा जे मध्य के दक्षिन पुर्व एश्या ना देशों मां ठेर ठेर रामाईन ने महा भारत नों प्रभाव छोवाईल हो जे अनिया मलेश्या मां रामाईन ना प्रसंगों पर आधारित छाया नाटक हो जे न आपड़े शेडो पले कहिए ए रोध भजवा मावे अमे तिया गया है तो अमे पन एक शेडो पले निहाले हो तो अनिया रामाईन उप्रांत पंच तंत्र जातक कथाओ कथा सरित सागनी कथाओ पर जान खूब लोग प्रिया छे तमे मलेश्या थी आगल जाओ एले थाईलेंड आवे मरे मलेश्या नी एक बाद करवी थी आजे पाण थोड़ा कोर्शो पेला मलेश्या नी राजदानी क्वालालंपूर पासेब्ये नवा नगरों विक्सावा माव्या एनू नाम पन संस्कूत असर एठड़ आपपा माव्यू पुत्र जाया पुत्र जाया ने साइबर जाया जाया ने पुत्र ये संस्कूत नाम हो चे थाइलेंड नी बात करी दिया ची तमें आजे थाइलेंड ना बैंककोक एरपोर्ट उपर स्वर्ण भूमी एरपोर्ट उपर तमें उत्रो अने तमने समुद्र मन्तर नो विशाळ भव्य एवु त्या शिल्प एनो डायरामा जोआ मड़े तम चकित थे जाओ अने तमारा रोम प्रोम मा भारतिय संस्कृतिनी सुवास छवाई जाए छे एक ओगणी सोने ओगणचाली सुधी थाइलेनू नाम सियाम येलेके शाम हातू शाम देश तरीके येनू प्राचिन नाम हातू अने त्यानी प्रजाने सियाम येलेके शाम देश तरीके ओड़ खातो तो आजे पन त्यां सिया मुरीप ने वगरे एवा नामों छे अने आ थाइलेंड नी इंदर जे नानाना रजवाड़ाव अहतार एनी जे पाठनगरी और राज्यों स्टेट्स एनी पाठनगरी ना नामों पन संस्कृत नामों जेमके द्वारावती श्री वीजयत सुखो दई मुटा मुटा शेहरो एना नामों पन संस्कृत असर जेमके कंचन पूरी स्थानिक नाम कंचन बूरी यहनों स्थानिक उचार कंचन बूरी करेशे एविते राजपूरी स्थानिक उचार राजपूरी करेशे एविते लवपूरी रामना सुपुत्र लव हता एना नामों प तो त्यां तमने रामायन ना चित्रों जोआ मड़े एमाई जे प्रसिद्ध बाउधमंदिर छे जने एमरल बुद्धा टेंपल के वम आवे छे एनी चारे बाजु दिवालों मा अद्बूत रामायन ना चित्रों छे हा ए रामायन ना चित्रों थाई रामायन प्रमान करों मा अने त्यां रामान नो प्रभाव इटलिय देचे थाइलेंड माँ के ना राजाने पन राम केवं आवेचे येनु एक अलग नाम तो होया जैनके अत्यारे वर्तमान समय राजा राम दस्मों शाषण करी रहल चे आणे एणू त्यानू स्थानिक नाम जेचे, एमा पण संस्कृत नियासर अषन वज्ञ लोंग करनू एमा पण संस्कृत नियासर देखाएचे थायलेण吧 राजा ने राम के विश्णुन ू स्वलूप मानिने पूजवमा आवेचे योध्यापल, इंट लूद्ने मात्रा राँम तरीके राजाने अड़खवामा, एटलूने थे राज्या नाम पन अयोध्या Baş। अयोध्या, तरीके राजदानी, रामनी राजदानी बारत मा अयोध्या, त्यां पन अयोध्या, तो आट्लू बुदू भारती ये सरस्क्रूतिनों त्यां प्रभूत्व आपने जोआ मड़ाई छे, गणिबदी बाबतों छे, पन एमनो भारत प्रत्येनों प्रेम आजे पन थोड़ाक वर्षों पेला त्याना राजा नव मा राम नव मा एले के भुमिपाल इमनो जन्मजिन्ती उत्सों बोज मोठा पाये त्या थाइलेंड मा उजवा मावेलो योगानो योग ए समय अमे पन थाइलेंड माता त्यारे अमने केवा मावी हूं कि बारत थी खास योगावी ने राजाओ पर अभीशेक करवा मावे होतो थाइप्रदेश ना दक्षिन भाग मा खास करने लिगोर मा भारतिय संस्कृति नी हिंदू धर्मनी सनातन धर्मनी बारो भार असर थी आइना सुखो थाई अन अयुथ्य राज्य हता एना जे राजाओ एना शाशनक भार द्रम्यान खूब हिंदू धर्मने के भारतियताने त्या पोशन आपपाम आवेलू अईनी जे रामायन छे जिनू नाम छे राम के उना अने अईनू जे महाबारत छे उन्नरुत नाम छे इमा अध्भूत आपनी कठाओ इना प्रतिबी में आपने जवाँ मड़े छे थोड़ा केमा परिवर्तनों देखाए छे स्थानिक रित रिवाजो मुझव पन तेमा भारतियतानी सुवास्त में अनुभवी शको मजानी वाते छे कि थाईलेंड मा जे रा वार्ना नाम छे एपन सस्कूत नाम अपना भारतिय जेवा सोम मंगल भूध गुरु एवाद न तो त्याना तमें प्रारंबिक शिल्पों जुओ तो तमने असल भारत ना शिल्पों लें लागे आजे पन थाईलेंड मा वीस हजार करता वदारे विहार हो छे अने थाईलेंड मा वाईशाकी पूर्णीमान उत्सव महुझ मोटा पाई उजवा मा आवे छे कारण के आदिवसे बुद्ध ने गिनान पन थे होतू आदिवसे बुद्ध नो जन्मा पन होतो आदिवसे बुद्ध नो निर्वान पन थे होतू अने आदिवसे हिंदू महत्व पन खुब छे तो अब आवा अनेक उच्छो भारतियतानी रीते थाईलेंड मां आजे पन उजवाई छे थाईलेंड इलेके श्याम देश ने अपने वाद जाणी आगल जाऊ तो तमने कमबोडिया देश जोवा मडए इतले के कमभोड्यानी संस्क्रूती ना घर्तर मा भारतियों नुग के भारतिय ब्रामणों नुग प्रदान भारो भार जुआ मड़े इन मानवामा आवे छे के कमभू रूशी भारत मां थी विहार करता करता त्यां पहुंचेला mystery only चेना परती कंभो जनाम म आप पिम आवेलू आदेशना इत्यास मा काउंडिन य नामना ब्रह्मन पन विशेश महत्वा छे ये त्याना स्थानिक इत्यास मा पन भनावा मा आवे छे येम केवह मा आवे छे कि आज थी 2000 वर्ष पहला प्रसार मां आ कमबोडिया मां विशेश फाड़ो आपयो इटली हथ सुधी के त्यानु जे राज तंत्र छे ए बारतीर शाषन पद्धती प्रमण चालतु एना पर काउटीलिया अर्थ शास्त्र नी बौज मोटी असर अती अने कमबोडिया मां वैश्नव अने शेव बनने संप्रदाय खूप रचली थी कमबोडिया मां शीव ना सोम्य स्वरूप नी पूजा था थी दक्षिन भारत मां ब्रामण त्यां पहुचेला एले शीव ना अने अलग एवा स्वरूप ओछे जे मां शीव ना राउद्र स्वरूप नी पन पूजा था था थी पन कमबोडिया मां शीव ना सोम्य स्वरूप नी पूजा था थी अने अंकोर वाट थी थोड़े दूर तमें जाओ तो एक नदी काठे एक हजार शीव लिंग नी तिया अदभूद तमने एक सुरुष्टी जोआ माल गदगत थी जाओ नेच्रल शीव लिंग छे के जेना उपर थी पाणी पसार थाए ने सहज ता थी नाओ पर अभिशेक थाए आपने तिया पाटन मां सहस्त्र लिंग तड़ाव नी वात आपने सांबडिये छी अईया सहस्त्र लिंग जोआ माला चे छेक अंकोर वात पासे कमबोडिया मां एनों अदभूत नजारों छे अन्ने हाँ कमबोडिया नी अंदर विश्णू शीव ने ब्रह्माना मंदीरों अजोड छे विश्वमा तमने क्याई आवा मंदीरों जोआ नों मले एमाँ खास करी ने अंकोर वात नों विश्णू मंदीर गदगत थे जवाए केवू भव्या केवू विश्णू नी उपास नानों किट्लू बदू त्या महत वाशे त्याना जे राजा अता राजा सूर्य वर्मन एमना आश्ती आश्रे एक हजार वर्ष पहलाए मंदीरी बनावेलू जिन्हें आपने कल्पना नों करी शक्ये एटनू विशार एटनू भव्या खाली एक उदाना पूँ के ए मंदीरी परिक्रमा चारे बाज उव्या पहली छे कदाच किलोमेटर मां मां पिश्य का एटने लामी पत्थर मांती बनावेली एक परिक्रमा आशे ए परिक्रमा मां आखी परिक्रमा मां रामायान महाभारत अने श्रीमत भागवत नी कथाओ रिलीफ वक उपाड नी रीते कोतरवा मावेली छे अने इमापाण समुद्र मंथर नू द्रश्य तमें जुओ तो खरे कर चोंकी जाओ इट्डू अद्भूत ए द्रश्य कोतरवा मागव छे आवपरांत कमवोडिया मां अंगोर वाठी थोड़े दूर बेयोन नू मंदीर छे चतूर मुख ब्रह्मा ने ते समर्पित करवा मावे वुचे ओगण पच्चास शिखोरों नू ए अद्भूत मंदीर खरेखर एक एक शिखरमा ब्रह्मा चतूर मुख ब्रह्मा ने कोतरवा मावे आचे केवी त्या मंदीर बनावियो शे यहनी आजे पन कल्पना करी शकाती न थी एटलूद ने त्याँ पन तमने यहनी शिल्प मार जवा मड़े भारतिये पुजा पत्रती हाँ सास्तांक दन्वत प्रणामनी रीद जवा मड़े यग्ननी रीद जवा मड़े रथियात्रानी रीद जवा मड़े बद दू त्याँ खोतरवा मावियो छे एक हजार वर्ष पहला अने एवुज शीवनू अद्भूत मंदीर चे बंतेश राई त्याँनी तमें गजेंद्र पिठी कावो जवा बद दू अध्भूत चे पड़ा बंतेश राई मंदीनी वाद करी रिवा तो बंतेश राई मंदीर माँ तमने भारतिय शिल्पो जेरिते जवा मड़े हनमान जीनी मूर्तियों जवा मड़े खरे खर आपनू मस्तक जुकी पड़े शुआ आलो कोई काम करियो छे कई कक्षानू कारिय करियो छे आवा एक बे मंदीरों नी वाद नथी कमबोड यानी अंदर आवा सेंकडो मंदीरों छे एक-एक मंदीर नी गाथा गाथा जीये तो समय आपनों खुटी पड़े इटला अद्भूत मंदीरों छे अने एमा तमने भारो भार भारतीय स्थापते नी असर भारतीय कला नी असर त्या सुदी कि भारत ना शास्त्रों मा जे रिते एनी पीठ रचमानू कई वोई इमा चएन्डा अपर कर्ण पीठ कईये कर्ण पीठ कईये एज दिते जाड्यकूम भावे इना उपर कर्णी का आवे एज पद्धती प्रमाने तया आपनने जुआ मड़े छे में हमना बाद करी ते त्या गजेंद्र पीठ चे त्यां किचक नी पद्धती आपने जुआ मड़ा छे लेके जे पोताना खबाव पर भार उजके स्थापत यो नेवा बदा द्रश्यों तो अद्भूत अन्य अद्भूत अन्य अद्भूत एवु त्यानु ए द्रश्या छे अपने अपने अन्य वाद करी के शिल्प माड माँ विश्वनी लांबा माँ लांबी शिल्प माड छे आंगोर वाट नी पत्थर माती बनाविली त्यान तो छेज पन अज वासु की नाग द्वारा समुद्र मंतन करी रहा छे उद्रश्या अरे, आपने एमने मस्तक जुकावलू मन्त थाए, एवाय अद्बुद्रश्यो त्या आपने जुआ मड़ाएछे। त्या संस्कुत भाषाना श्रीला लेखो प्राप्तो थाएछे। एश्रीला लेखों मां थी आपने खवर पड़े के वेद, वेदान्त, धर्म, शास्त्र, रामायन, महाभारत, पुराणों, जोतीश और आपनी फिलोसोफी, आप बदूद साहित्य और बहुत धर्मनों साहित्य त्यां किट्लू बुदू प्रचलन मां आशे। एक हजार वर्ष पहला रामायन नू कमबोड यानी स्थानिक भाषामा वुरुपान तरण करवामा आवेलू छे। कमबोड यामा प्राचिन समय बदी मुर्तियोत मळी आवेली छे। यतो बदी प्राचिन वाक थाई। आजे पर त्यानारीत्रिवा जो मां त्यानी उत्षो परमपरां … त्याना स्थानिक लोक गजीवन मां तमने ठे ठे भारत नी असर जोहा मड़े। को एक बात अमना केता भुली गो के रामायन नी असर त्याँ एटली बदी जोहा मड़े छे। के बेब भायों लड़ता होई ने तो माता एने बेब भायों ने छुटा पढ़ती वक्ते एम के के तमें सुवाली वने सुग्री नी जिम लड़ो छो एटली असर त्यां जुआ मड़ा छे तमें कमबोडियानी सीमात वठाओ अठले तमनें वियेट नाम देश देखाए वियेट नाम त्यांपन भारतिये तानी असर भारो भार वियेट नाम नी प्राचीन भारतिये वसाहत चंपा तरीके वड़खा थी चंपा ये संस्कुट चंपक नाम उपर थी छे अने तिया नो जे प्रतम अित्यासिक भारतिय राजा तो एश्रीमार बिजी शताबदी मां थेलतो अना थी त्या विशेश भारतिय त्रसकुति नी आविबदी भावनाओ विस्तरी अईनी प्रजाए त्या भारती रीत रिवाज सामाजी प्रथाओ भाशा ने धर्म भारो भार अपनावेला में कहुते हम आक्रमन मिना अईना राजाओ ए महाराजा के महाराजा धिराज तरी के ओड़खा था अने वियत नाम घणाबदा राजाओ नाम बले त्याना स्थानित प्रजाना राजाओ था बारती गयला राजाओ नो था पने नाम भारती है जेमके भद्र वर्मा विजय वर्मा रुद्र वर्मा शंबु वर्मा इबा बदा नामो अने त्याना नामो शेहरों नामो पन संस्क जेमके इंद्रपूर, अम्रावती, विजय, पांडुरंग, आवा बदा नामों, लगनविधी त्या भारतिय रित्रिवाज में आजे पन थाई छे, अने अंतियश्थी विधी एपन भारतिय रित्रिवाज में जब थाई, आजे पन त्या अगनी दापम आवे छे, एटलू जए नहीं, त्याए जेम आपने विक्रम सम्वत ने शकसम्वत छे ने, येम वीएट नामा शकसम्वत प्रचलित. आने हिंदू धर्मा नी आपनी उत्तरनी परंपरा मा आपना विक्रम सम्वत के शकसम्वत नो आरम थाई, चे इत्र सुद एकम थी. एवीज ृत्नाम автом तो वर्ष नौ आरंभ है 26 महन przy गुजरात में आपने तिया शंगततरङ स्थे गुजरात में अपने तिया कार्तकमहन भर्ष नौ अरंभ थाई चे विक्रम सवतन आठ‡ पंज ना भारत में सवतनी नफ पर्रामाасrभ मां आजे पन जोवाई छे के रामायन, महाभारत, नारदस्वृती, मनस्वृती, आबदा ग्रंथो त्या खुब लोक प्रियाता अने विएट नाम नो राज धर्म शेव धर्मातों त्या माईसोन अने पो नगरमा शेव मंदिरों आवेला छे अने त्या शिवालोयों नी प्रतिष्ठा करोमा आवती बहुत धामदुम ती करोमा आवती अने शीव जी नी साथे मा दुर्गा पार्वती नी भुजा पन खुब धामदुम ती करोमा आवती अने विश्णुना अवतारों मा राम अने क्रश्णुना अवतार विशेश प्रिया पन मजानी वाते छे कि विश्णुना अवतार करता पन गरूड नों अवतार त्यां वधारे लेकि गरूड जी विश्णुन वाहन, विश्णुना सेवक एनी त्या विशेश पुजा था आजे पन तमने विएटनामा ठेठर गरूड नी मुर्तियो प्रतिमाव जोवा मळे प्राचिन शिल्पमा पन तमने ठेठर गरूड जोवा मळे अने विएटनाम मा हिंदु धर्मनी साथे बहुत धर्मनों प्रचारपन पारावार थेलो तो विएटनामनी जेम एना पडोशी देश अलेता में वधारे आगल उंडे जाओ दक्षीन दरपापड़े उंडे आगल जीए तो इंडोनेश्या आवे त्या पन भारतियता पारो भार प्रसली प्राचिन कारमा इंडोनेश्यानों नाम जहतू सुवर्न द्वीप अने एना नाम मा तमने संस्कृतिनी असर देखाए रोमे रोम मा तमने त्यां संस्कृतिनी असर देखाए इंडोनेशाना टापू जावा जेनों मूल संस्कृत नामतू यवद द्वीप ये तो आजे एलोकोपन स्विकार है छे इंडोनेशानी अंदर बाली वाली भगवान रामना संपर्ग मा आवेला जेके लाग पात्रो सुमंतू सुमंत्र ये नामपृति सुमात्रा अने वाली इवात याना नामों छे अने रामायन महाबारत ना पात्रोनी असर स्थानिक लोकों मा पन जोआ मड़े अने या चे अमें इंडोनेशा गैला अने अमारा ड्राईवर ने में पुछयू आपनू नाम सुम ये ने कुम मारू नाम चे विभीशन वा पड्ये के हूँ छुू मुसलिम पर मारू नाम विभीशन चे पूत्र नाम अर्जून चे एनों पुत्र अर्जुन, मुस्लिम, पांच नाइम नमाज पड़े, एमने कहुँँ, के मैं धर्मा बदलियोचे, संस्कृती नथी बदली, आमारी भारतीय संस्कृती छे, आमनेनु गवराओ छे, एटली असुदी, के पुत्री पन पोताना पिताने मातोन नाम आगर लखे, त्यानी प्रसिद्ध महिला नेता, ए पोताना पितानो नाम पुत्री शम्द साते जोड़ती कुँँ, आनी पुत्री छो गवरोग साते पोते के, एम केवाई छे, के इंडोनेश्यमा भारतीय तानी सुवास प्रस्रावनारा ओरिसान गुजरात ना लोक वता, गुजराती ह आनी जुया भ्लाइच चे, त्यानी भाषा एंनु नामध भाषा फहें, आपने जेम भाषा कही है इनु नामध भाषा हाझे आब है तो अनेक त्याना पासावा उचे, इंडोनेश्य ना समाजमां ब्रह्मा विष्FSन नी शिव नी पुजा थाए अने त्या अनेक शीवा लेयो आजे पन देखवा मावे चे जे माशीव पुजा थती है थी ब्रह्मा, विश्णू, गरूड, लक्ष्मी, वरा, नुरुसी, राम और क्रश्णी प्रतिमाओ ठेर ठेर तमने जुआ मड़े पांच मी सदी थी त्या विशेश बौध धर्मनों प्रचार थेलो ले बौध धर्मनी पन असर त्या जुआ मड़ा चे अने इंडोनेशिया मा बुद्धने शीवना नाना भाई मानवा मावता एटले शीवने बुद्धनी सयुग्त प्रतिमाओ पन त्या स्थाप्मा मा आवेली छे मैं हमना वाद करी तेम आईनी बाशाओ पर संस्कुरूत अने प्राकुरूत गुजराती तमिल बगेरेनी पना सर जुआ मड़ा चे रामायन और महा भारत अने लोक प्रिया एटले योगिश्वर रचित रामायन काकाविन नामनु काविया रगुवंस जेतलू मोटू काविया महा काविया चे त्यां खूप रचलीच छे जोके त्यानु रामायन आपना रामायन करता थोड़ू जुदू बड़े चे एटना अपब्रण्ष एवा जुदा जुदा आवर्त नों त्यां जोवा मळे चे महा भारत मां पंड अनेक अनुवादो थया चे त्यां महा भारत गृंत ना अनुवादों मां खासकरी ने बाली मां महा भारत ने अस्टा दशब पर्वतरीक वड़क्वाम आउतू रोज रामायन्ये महा भारत नी गथा बझवाएर, भजव नारा मूसलीम हो पर रामायन्य महा भारत बझवे त्या नी तन्तर कथाव मां पंचा तन्तर आने हितोप देश नी असर जोआ Alganda अने हा तमें इंडोनेश्यानी बात करो अने बेबाबतनों उलेक ना करो तो ना चाले इमानों एक छे प्रम्बनन प्रम्बननना हिंदु मंदिरो कद आज क्या कोई ने विदेश यात्रा करवानों मन था है तो इमने एक सजेस्ट करूँ एक सुचन करूँ तमें प्रम्बनन जजो औने बोरो बुदुर जजो प्रम्बननना हिंदु मंदिरो अदभूत विश्णु मंदिर, शिव मंदिर औने प्रम्मा मंदिर आ मंदिरों मा भारतियत आने जिये तमने अदभूत चांट जवा मड़े एनी दिवालो उपर पन तमने भारती ये शिल्पो जोवा मड़े पन आवाप भव्य मंदीरो आश्ती एक हजार वर्ष पहला तियां रचायला एटलूज नहीं एनी सामे तियां दुर्गाना मंदीर से पार्वतिना मंदीर से आपनों रद एक धबकार चुकी जाए ए मंदीरो तमें जुओ तो खरे खरपन ए मंदीरो नी सामे एजे देवताओ एजे भगवान आवतारो विष्णू ब्रह्मा शीव ना तियां स्वरूप पद्रा माव्या एना मंदीरो आटला मोटा रचवा माव्या पढ़े नी साथे साथे इना वाहनो एलेके गरूड जी नंदी जी अन्य हंस एना मंदीरो पढ़े ला भव्या तम्या प्रम्बनन्नों मंदीर जोईने खरे खर चकी थे जाओ त्यारे जारे तम्हें जुओ कि आवा एकज परिसर मा बस्सोने चालिस मंदीरो रचवा मावादा खरे खर हमना में कहुते आपनू रद एक धबकार चुकी जाए आश्चेरिय तो त्यारे थाए कि जेम तम्हें हिंदू मंदीरो ना आसरो जोओ छो एवाद बहुत मंदीरो एमा पन तम्हें बोरो बुद्धूर नो स्तूप तम्हें जुआ जाओ आप स्तूप ना कहाए ने बोरो बुद्धूर नो मंदीर कही शेकाए अत्वा बोरो बुद्धूर नो स्मारक कही शेकाए कदाच ए जगत नू सर्वा स्षेष्ट बहुत दिस्मारक छे इमा साथ सो जिटली बहुत प्रतिमाओ छे नव मार छे अदभूत शिल्पो अदभूत शिल्प मार अने जने आ प्रम्बन नने आ बोरबुद ना आ जे आ स्मारको छे अने विश्वना स्मारको तरीके जाहर करो मावा छे अंग कोर वाट नू आ हिंदू मंदीर के बेयोन नू हिंदू मंदीर के बंतेश राई नू मंदीर अब दा युनेसको ना श्रेष्ठ विश्वना स्मारको गणाई छे छे क्या आ हिंदु भारतिय संस्पूती नी असर पहुंची छे। इंडोनेश्यामा तम बाली जाओ तो बाली तो आजे हिंदु टापूतरी के विख्यात छे। अने त्या आजे पन खरो घर हिंदु देवतवनी पूजा थाई छे। हवे आपने भारतनी पस्चीम बाजु आविये। पस्चीम माँ हाँ भारतनी पुर्व बाजु घणू बुदु कही शेकायते हिंचे। जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजिलेंड, अबधाय वातों पन खरी करी शेकायते हिंचे। पन समय नी मर्यादान लईने हवे हुँ आबाजु आवु छे। भारतनी पस्चीम बाजु अभगानिस्तान। अभगानिस्तान तो एक समय भारतनों भाग अतो। एटले एमा तो भारती ये संस्कृतिनी असर भारोबार होयाज। और काबुल, कुर्रम, गोमल और स्वात्मद्यों न उल्लेक वेदों मां मड़ेचे। प्राचिन भारत मां 16 महा जन्पद हता। ए 16 महा जन्पदों मां गंधार पनेक जन्पद हतु। ए गंधार अटले ज आजनु कंदहार। अशो के आभगानिस्तान मां बहुत धर्मना प्रसार मांटे बहुत प्रचारकों मुकलेला। पर आज ती बेहजार वर्ष पहला कुषाणों ना शाशन दर्म्यान भारतिय संस्कृति नो विशेश प्रचार थेलो। पुष्पपूर जने कलाज तमें आजे पेशावर कही शको। पुष्पकलावती नगरहार अले कपिशाज्यावा नगरो। ए भारतिय संस्कृति ना एक राजदूत समा अत्पा राजदानी समा नगरो आता। फाहियान अने युएन संगें आवेला। एमने जे नोंधो करी छे एमा तमने भारो भार भारतितानी सुगंध मानमा मळए। एमा युएन संगें कपिशाना एक आश्रमनी वाद करी छे किटलो मोटो आश्रम कि जेमा 6,000 साधू रेता ता। किटलो मोटो आश्रम आशे। आशेना बोध्य स्मारकों मा पुष्पकलावतिनों हारीतिय मंदीर अने कुणाल नो स्तूप एक नोंधो पात्तर छे। अने एमा पाण त्यानी बुद्धनी बे जगप्रसिद्ध मूर्ती जे पत्थर माथी कंडार है ले छे। एक सोने पंचोतेर फुटूँची अने बीजी एक सोने वीस फुटूँची पर्वतने कंडारी ने बनावामा आवे ली छे। बाम्यान नी ए मुर्तियो अने गुफा विहारो एना चित्रो ए बद्दूज भारतिय संस्कृतिनी सुवास वर्ण आवे छे। अगलवतिये थोड़े कले चीन आवे छे। चीन नने भारतना संबंधो तो वर्षो थी एक संस्कृतिक संबंधो रहे ला छे। इस्विशन पांसटनी साल मा एक धर्मरक्ष नामना साधू अई थी त्यां गयेला। अने एने चीन थी स्पेशल त्यां त्यड़ावम आवेला। त्यार थी भारतिय संस्कृतिना प्रभावनी अनेक वातों चीन ना इतियासमा आपने जुआ मड़ाए छे। अमने रिते भारत ने चीन वचे साधू, भिक्षू, बाउध भिक्षू ने विद्वानों नी आवन जावन सत्त चालू रेती आपने इतियासमा जुआ मड़ाए छे। एक कश्यप मातंग नामना विद्वान अता, एमने कितला वदा भारतिय गरंथों नो चीनी भाशामा अनुबाद करेलो। ते आर पची तो गणावदा भारत ने भारतिये वसाहतों मा थी बिक्षुओं ने विद्वानों चीन जता अने त्या चीन मा जेने भारतिये संस्कृतिनी सुवास प्रस्रावता एमा एक कुमार जीव नामना बोध विद्वाननों नाम आजे पन चीनी लोको गवरो उभेर अने चीन्ती जे भारत मा आउता हमना अपने जिमना नामों संबल्या फायान हो एके युएन संग हो एक इत सिंग हो एक बिजा खणा बदा एलोको पन अहीं आवी ने आपनी ते समय ने युनिवर्सिटियों मा भणता अहीं थी ग्नान विग्नानों खजानों चीन पाछा लई जता अने एलोको जे भारतियों नी जे मेमान गती मानता भारतियों नी जे सुवास मानता ए त्यां चीन मा जिने वर्णा होता तेना काने वदारें वदारे चीनी लोको भारत नी यातरा होता नहीं थी त्यां पार्ची बारत नी सुवास वदारे पसरा होता थोड़ा स एक फिल्म बार पड़ेली चीनी यात्री युएन संग उपर एक डोक्युमेंटरी बार पड़ेली के आज थी लबग पंदरसो शोड़सो वर्स पहला युएन संग भारत मा आवेलो तेज़ार केवु एने भारत जोयलू अन्य एने जे बारत जोयलू एने जे 9 गने लखेली एने केवी बात ने चीनमा जेने करे ली के जे थी चीनमा भारती तानी विशेश सुवास प्रसे ली इतली हसुदी के चीनमा भारतिय संगीत नी हा भारतिय गणीद, भारतिय विगनान, भारतिय जोतिश औने भारतिय आयुरुवेद ये बदा नी तो नाम ना कुब हतीज इतो आ विश्वना बदा ही देशों महा थी कोई आहिका देशनी वात न थी भारतिय खगोल विगनान, भारतिय मैथेमेटिक्स, अबद दी बातों खुब प्रचलित आ बदा देशों महा थी पर भारतिय संगीत नहीं पर चीन मा बोवशर एटले त्याना राजाओ भारत्य संगीत कारों न तेढ आ थेड़ा होता भारतिय शिल्पों न पर लोक कोने खुब कदर है इटले एहिःतीबारतिय शिल्प कारों ने त्या बोला हो आैं आता स्थानीक 10 मोडρा साथे पर भारती पधावने त्यां कंडरवा में आवएली छे चीन नी जेम तीबेट अपण खूब भारतीसस कर दिनों प्रभाव है खास के इने बहुत धर्मनों प्रभाव हाज जोआ मढदेचे मुख्य मुख्य अपने वातों करी पर आवस्त शू शूचवेश के भारत नी सांस्कृतिक चेतना भारत नी भाव्य जैगाथा है भारत नी आध्यात्मिक चेतना प्रस्रियत हुआ हाँ कोई एम सवाल करी शके कि आतोबधी प्राचीन बातों थेई अत्या रेशूँ छली एक दोड़ शताप दिमा पाण भारते नी सांसकुतिक सुवास एवीज प्रसरावी छे स्वामी विवकानन जेवा संतों पाक्या के स्वामी रामतिर्थ जेवा संतों पाक्या जमने भारतिये वेदांत योग औने परंपरावनी अद्बूत सुवास आपदा देशों मां प्रसरावी भागोलिक सिमाडावती पर जैने आपदा देशों मां भारतिये तानी सुवास भारतिय विग्नानियों नो फालोपन उचो न थी, भारतिय विद्वानों नो फालोपन उचो न थी, परंत्वा चल्लाक इटलाक दशकों मा जेमनु नाम, आपने खूब आदर पुर्वक लईने जेमनाचरण मा मस्तक नमावानु मन्ताय, इवा ब्रह्म सुरूप योगीजी महराज और ब्रह्म सुरूप प्रमुक स्वामी महराज नू पना अपने जो गवरोग पुर्वक स्मरण करवों चुए, आफ्रीका खंड मा और इउरोप मा इमने संस्कुतिनी सुवास प्रस्रावी और छल्ला पचास वर्षों मा साते समंदर ना किनारे सनातन हिंदू प्रमुक स्वामी महराजे भारतीय संस्कुतिनों डंको वगाडियों चे एमने मात्रम मंदिरों न थी रच्या परंतु पोतानों परसेवों सिंचीने संस्कारों अने उपासनाना वैदीक उपासनाना वटवरुक्ष खिलव्याज आजे ब्रिटिश पाला मेंड थी लईने ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ना सत्तावर हाउस थी लईने ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजिलेंड नी पार्लामेंटों सुधी के अमेरिका ना संसद भवन कैपिटल हील सुधी अनकूट ने दिवाली ना उत्सों उजवाई शे गवरों भेर उजवाई शे आपने हम चोक आ देशों मा लाखोनी संख्यामा आबाल बृद्धों ने सत्संग मही जीवन जीवता करया चे जेवो भारतिय संस्क्रूती नी सुवास पोताना जीवन द्वारा अमेरिका मा इंगलेंड मा यूरोप मा ओस्ट्रिलिया नुजिलेंड जवाई देशों मा के आरब देशों म आफरीका खंड बृसरा भी रहा चे स quicker अने प्रमुख स्वामी महारा जे जे बाल को यूवाणोने संस्कार आप्या चे यह वी निते आप्या चे के पेढ़ी दर पेढ़ी आ संस्कार ओभुलावाने बदले आगलनी पेढ़ी मा विस्तरता रह मने ए बाल को युवानों ना दर्शन करता प्राचिन रुशियों नुस्मरण थाई छे ये प्राचिन रुशियों जे रिते वेद विदांत नी वातो करता ब्रह्म परभ्रह्म नी वातो करता एवी वातो एवा संस्कारो आ ना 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 भुलकाव मा आपने देखाई छे अने आजेज एज रिते संस्क्रूतिनी सुवास प्रसरावानु कारिय ब्रह्म सुरूप प्रमुक स्वामी महराजना अध्यात्मिक अनुगामी प्रकट ब्रह्म सुरूप महंद स्वामी महराज करी दे आजे परब्रह्म भगवान स्वामी नारणनो संकल्प अक्षर ब्रह्म गुनाती तानिंद स्वामी नो संकल्प ब्रह्म सुरूब भगत जी महाराज के ब्रह्म सुरूब शास्त्री जी महाराज नो प्रचंड पुरुशार्त आ योगी जी महराज नो महान संकल्प के ब्रमांड मां आ संस्कृति ना डंका वगाडवा छे आ अक्षर पुरुषतम वैदी कुपास ना डंका वगाडवा छे इमना संकल्प ना परिनामे आजे फरीथी एक मोजू प्रस्री रहो छे जाने हजारो वर्षो पिला नो यूग हवे नव जीवन पामी रहो छे आने हा भारतनी अत्यानी प्रगती पन एवी छे के भारत जगत गुरुना पदे पाचु आसिंत शे यो विश्वास चन्म्य छे कीवी कीवी रिते भारत वर्थमान समय प्रगती चारे बाजु करी रहो छे या आपना आजे जोई शक्किये छे भारतनी जई गाथाओ आजे ठेर ठेर समड़ाई छे इटले आजे फरीथी बोलवानों मन्ताई छे अत्रापी भारतम श्रेष्ठम जम्मू द्विपे महामुने महा भारत का राजे वर्षो पिला आवाद उच्चारे ली दुल्लबं भारते जन्म आबधाज प्राचीन भारतनी जई गाथाना शब्दो आजे फरीथी आपना रदिमा गुझबा लागे छे आपना मनमा अबधाज महापुर्षो पत्त्य एक आदर भाव जन्मे छे आपने पन रदिमा बोली उठिये छे जय है जय है जय है जयन गण मन अधिना एक भारत जय है जय है जय है आजनी आ आर्ष्प्रवचन मालामा अध्यक सस्ताने बिराजमान पुझे आनन्सरुप सामी ना वक्तरनो लाब लिये ते पुर्वे तेवनो टुक परीचे जानिये पुझे आनन्सरुप सामी पुर्वाश्रम मा मुंबईनी प्रख्याज सेंड जेवस कोलेद ना विद्यार थी सेक्षनिक कारकेर्दी खुबज उजवड इत्तर प्रोडती मा पन त्यो खुबज अग्रेसर रहता अंतराष्टिया टेबल टेनिस परधामा भारतनी टिमना वाईस केप्टन तरीके तेवो ये सिंगापूर मा आ रमतमा पोतानो काउसल्योनो परिचै कराव्य हतो खगोड सास्त्र, पवतिक सास्त्र, रसायन सास्त्र, तबिभी सास्त्रती तेवो खुब महित गार जे देश विदेशनी साम्परत समस्याओ अन घटनाओने पोताना प्रवचनो मा यथो चित उल्लेखने लिदे आबाल वुरुद सव तेमना प्रवचनो ने रस पुर्वक साम्बडेशे न्यू डाइमेंशन ओफ वेदान्ध फिलोसोफी, स्री स्वामिनारन दर्शन चिन्तन अबनने पुस्तकोनो पन तेमने संपादन कार्य करियुँछे सत्पुरुषनी दरेक क्रियाने दिवियत आथी निहालवी ते तेमनी आगवी विशेश ताचे अने एटलेज, पूरण दिवियता नाम्ना पुस्तकनो लेखन कार्य पण तेवने स्वप्वामा आवियुँँ, अने सत्प्संग समाजमा ते पुस्तक खुबज लोक प्रिय बनियुҁ गंदिनगर अक्षरधाम, दिल्ली अक्षरधाम, अमेरिका निर्वाणा दिन अक्षरधामनी कोर्टिम्मा पण तेवोनी अमुल्य सेवा रहेली छे बियेप्यस संस्ताना ट्रस्टी मंड़मा पण ट्रस्टी तरीके तेवो सेवा आपी रहा छे एवा पुझे आनन्सरुप सामी ने विनन्ती करिये कि अध्यक्स साने बिराजी पोताना वक्ते वनो लाब आपे संता सौमी महराजनी जये प्रमुकस्वामी महराज शतादी महोत्सव ने जये ने प्रम्पुझए योगिजी महराज perfamap Heil Pramukaswami महराज अले परम्पुज महनस्वामी महराज नो भारतिय संस्कृति नो विदेशनी इंदर जे प्रचार थायो एमा बहु मोटो फालो छे परम्पुजज योगीजी महराज जे प्रमुस्वाब नो गुरु हता ह। तो ए अपरिका खर्णनी इंदर बिजय बदा देशो हूं इमने विच्रन करे लुधाटू अले बने वक्रते योगी जी महाराजे पुरो आफरिकाना देशों केनिया, युकांडा, टांजानिया एमा मंदिरों करे ला था अले एमादिरों लिधेज त्यां अगर अपड़ा देश मा थी जे भारतिये भायो गये लाता, इलोकानी जे संस्कुरूती चे संस्कुरूती सच्चवाई रही अले जार युकांडा देश मा थी घणा बदा भायो ने इंगलेंड जोग पड़ेलो थू कार्ण के एडी अमीन जे उगांडाना रास्ट्रपती हाता एबने एवु फर्मान जायर करे लो तो के त्रोंड महिनानी अंदर बद्ताज एशन भायो देश खाली करी नाके पेरला कबडा सा थे अले त्योंग घणा बदा इंग्लेंड गया आता अले बेवरस पेला केता उगुण सोने सित्तेर नी साल मा योगी जी महाराजे लंडन नी अंदर पण एक मंदीर छे एनी रचना करे लिया थी त्या बदा भायो तेहां गड़ गया इलोकनी जे संस्कुरूती छे संस्कुरूती सचवाई एनू कारण पन योगी जी महाराजे त्या मंदीर बनाव्यू अले योगी जी महाराजे त्योकत ये वाशिर्वाद आपेला ताके भविश नी अंदर लंडन नी धर्तिमा आरस् शिकर्बद मंदीर त्यार थाशे अले योगी जी महाराज नुझे ए संकल पहतो आर्श द्रष्टी हती ए प्रमाने परण पुझे प्रमुक स्वामी महाराज होगन सवने पंचानुनी सालमा लंडन नी अंदर पत्थर नू आरस्नू शिकर्बद मंदीर छे इस शिकर्बद मंदीर तैयार करिऊ भग्वान cubes मिनाराइन ईभदेश मों गरंत अउत्रम मंदीर तैयार करी हु भगवान-स्वामी नारैन नू उपदेश नो गरंत आरण्त के वह माराज है जोड़ E360 नाष्व जी कि पॉल संकल पहतो आर्ण कि उतनू ग्राहाज क् youngest द॥र मिन स्वाम ना चे के देश, काड, क्रिया, संग, शास्त्र, मंत्र, दिक्षा अने ध्यान आ एक एक निंदर इटली बधी ताकाज चे के पूर्व कर्मनू गमे तेटलू जोर हो एने ए जोरने पन ए दबावी अने पोतानों चे प्रभाव चे एनी असर आने लिदे थाए दाखला तरीके गमे तेटला सारा कर्म कर्या होई पन जो खराब सम थाए तो कर्मनी अन्दर सारू लखे लो होई छता पड़े माना संगे करी ने सारू कर्म करी शकता ना थी तो एवीज रेते देशनों पन प्रभाव चे पड़े आफरीका होई यूरोप ना देशों होई इंगलाइन होई अमेरिका होई के दूर पूर्वन ना देशों होई इसे पेसिफिक ना देशों होई पड़े देशनों प्रभाव चे तियां गड़ा मुख छूट छे दारूपियू सहच्छे मावसाहर करो एपन सहच्छे अईया गड़ अपड़े जे भारतनी अंदर वैदिक समय थी किटलाक अपणने नईतिक सामाजी का अध्यात्मिक मुल्यों प्राप्त थाया आचे दाखला तरीके उपनिशद्वनमा वरणन करेलूँ छे मात्रु देवो भव, पित्रु देवो भव, आचार्य देवो भव, अथी थी देवो भव, माता ने देव समान जानो, पिता ने देव समान जानो, अती थी मेमान चे ने देव समान जानो, गुरुजी तमारा शिक्षकोंने देव सम जानों, विदेश नी अंदर थोड़ुक तंत्र अलग प्रकार नू तंत्र छे, सोड वरस नो घर नी अंदर कोई व्यक्ति था एडार वरस नो थाए, यह पोते घर माती निकडी जाए, अले पोते जाते भणी ले, जाते फरे, पैसा नी जरूर हो तो माता पिता नी क्या रेक मुल्यों छे समाज नी अंदर मानास चेकलो रही शक्तो न थी, ए समाज मां मानास भेगो रहे छे, तो आब दा मुल्यों एने अतिशाई काम लागे छे, मानसिक सलाम अती आपे छे, अध्यात्मिक मुल्यों नी आपड़े वात करिये, तो आपड़ा वहिदिक शास्त्रों अध्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात् मां गुदह कस्यस्वित धनम। आज ये संस्कृति नी जे वात करी आ प्रतम मंत्र नी वात करी आमा अध्यात्मिक मुल्या विजाई छे के जे काई छे आपने देखाई छे जे काई आपने जोईए छे बदे ठीकाने इश नोक्यता भगवान चे बदे ठीकाने वास छे। अध्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्य की चाहें. Due, उपूष्र बॉक्ष्प गथा की, बॉक्स्ताँ तो भूताय। योगी माराश आफरीका ने लंडन मा प्रारम करो, तो पत्थर ना मंडीर आगल जिए मध्रें बॉटर्फम लंडनcano नी अंदर कर्या, त्यार पची पांच मंदिरों, United States of America मां अन्य एक मंदिर कैनेडा नी अंदर आपत्थरना मंदिरों करेला छे नौर्थ अमेरिकानों अपणे विचार करे तो छो मंदिरों नौर्थ अमेरिकानी अंदर थाया अणि एज स्यवाई बिजा हरी मंदिर होई थे तो हरी मंदिर उपन विशाण मंदिर होई थे अनी अंदर श्यक्रापना स्थापना चति थे Warmth इह वोटे वागे ही हो खोई मोटा एन्य। अन्य। एंधिते मंधिर ज्टन अन्य। इतिया हो जचाल में बनावा मावेलुफ। तो अमेर्यका नंदर आत्यार हर आу हमत एचाल मंतिर Estamos अस्ट्रेला नी अंदर मंदीर हो छे, ल्युजलेंड नी अंदर मंदीर हो छे, भद्यपुरोना देशों नी अंदर मंदीर हो छे, चापान नी अंदर मंदीर छे, सिंगापूर नी अंदर प्रणानू मंदीर छे, ते बद्धाच्तान नी अंदर प्रमुस्वाई महरादी प ते मृत शीशु मंड़र, जयाने प्राथमिक संस्क्ताइरृ म यकृयार यह कई। यूती मंदड और यूक मंदड चाले चे वडिल मंदड चाले चे अले प्रमुस्वामी महराज यह पेरेनाथी यह बदा मंदिरों नी अंदर आजे संतोपन कायम माटे यहां कर पोते हे रेचे आश्चरी वाद तो मुटा मुटी यह चे कि आई थी विदेशनी अंदर जे लोको भड़वा माटे गए ला था अले भणी ने पईसा कमावा माटे गए ला था आञे। अमेरिकान आकर्शण, कैनेडान आकर्शण, अथिवा तो इंग्लेडन आकर्शण आथ वा आफरीकान आकर्शण, उस्टेयलेन आकर्शण, युजलेंडन आकरशण आपड़ा देश करता थे आंकल पईसा वदा रहे चे तो ये पईसा कमाहा मेटे गया था परन्तु योगीजी महाराज, प्रमुक्स्वामी महाराज और महांस्वामी महाराजे एवा साउसकारूनू सिंचन करेउlar chair, फोताना पईसा द्वारा एक एशनी अंदर मंदिरो करेच, एबना पईसा द्वारा मूटा मूटा उट्सोव कर्या, बे बाव मूटा उट्सोव प्रमुक्स्वाई माहराजे एक इंग्लाइनी धर्ती उपर अले एक अमेरिकानी धर्ती उपर करयो आया अगर तुखना बदा उट्सवय मने करेडा जता पन विदेशनी धर्ती मा करूँ बव मुश्केल बव कठन काम एमा ओगडी सोने पंचाशनी सालमा लंडन नी धर्ती उपर प्रमुक्स्वाई माहराजे कल्चरल फेस्टिवल उप इंडिया एक उट्सव करयो एक महिना सुधी अलेक्सांड्रा प्यलेस ना मेदानों नी अंदर आ उट्सव करवा मा आवेलो एक महिना नी अंदर लगबक आठी दस लाहक लोको ए उट्सव चे उट्सव नो लाबलेवा में टे आवेला आता एमा एक प्रदर्शनों आयोजन करेलू अले प्रदर्शन नुचे शिर्षा कतू के क्रेडल ओव सिविलाइजेशन भारतिय संस्कृती ए आखा विश्वनी संस्कृती नुँ पारणू छे अले प्रदर्शन चुने बदा खुब ज राजी थे आया था खुब ज प्रसंद आया था ओडिस्वर एकाणूनी साल मा पारतिय सांसृती कुट्सव कल्चरल फेस्टिवल फेस्टिवल इंडिया प्रभुग स्वामी महराजे न्यू जर्सी राजे नी अंदर मिडल सेक्स क कौलेज ना मेदानों नी अंदर स्वामी ये तरीस दिवसुदी आ महोत्सव मेगा फेस्टिवल इंडिया आयोजन करे लुग तो ते वकते अपन दस लाख लोको ते आंगल जोह माटे आवेला था के भारत नी संस्कृूती काया प्रकारनी था भारत नी सभ्यता काया प्रक के वकते निद था नी साल नी अंदर जारे प्रमुक्सवाई मारजी के ते उत्सवू करे लो तो ते वकते ते प्रदर्शन नी अंदर आपडे श्रवण नो एक प्रसंग मुखेलो अतो श्रवण पोटान अमातापिता ने था वडमा बेशाडी और अना घारा बहरत नी या बॉडरलेस वर्ल्ड, ब्यूटिफुल एकले सुन्दर, बॉडरलेस शरहद वगर्नु, वर्ल्ड एकले दुनिया, सरहद वगर्नी सुन्दर दुनिया, जे मापड़ा वईदिक रूशियों मंत्र आपया चे, अले वसुधाहिव कुटुम बकम एने जे भावना करी चे, तो यह लगता बदा प्रस्वंग होता, विजो एक प्रदर्शन हतु, एजे प्रदर्शन एना आखुजे खड़ा बदा अंदर एक्सिबिट्स मुखेला आता, एनु नामतु इंडिया अ कल्चुरल मिल्योनेर, एले संस्कुरुतिनी दृष्टि ए भारत एक करोड़ पती छे आवो प्रदर्शन नु शिर्शक हतु, और तरिचु प्रदर्शन हतु, इन्द जोयो फदर्स लाइज अवरोन, विजाना सूख मा आपनु सूख आप्रमुस्वाई महरात नु पतानु जिवन सूतर हतु, एले एमा तिम तमने एक प्रदर्शनी वात करतो तो, एमा एक जेनि पतनी हती जोयो, और जोयाः पची अभी परेका लगवान उए तो डिय finely नुख्त करी केमारी माता चे, माता ले में घरडा घरणी अंदर मूह की दिदेली चे, पड़ा जोया पची मने ङम लागे चे के मारे मारी माता नी सेवा करती, मारी माता नी खर थी मारा घ आ संस्कुरुती नी विवित्ता आ संस्कुरुती ना मुल्यो ए जोई ने त्याना लोको पन अतिशाई अभिभूत ही गये ला था जार प्रमुसाई माराज ओगनुसाने पंचाणुनी साल मां मंदीर कर्यू तो ए मंदीर नो इत्लो बदो प्रभाव एतिया अंगल पड़ियो बे महिना सुधी कोई पन प्रचार अपने सक्रिय अपने प्रचार नो प्रहत्न कर्योद नथी जरापन ली लेश मात्रपन ली एम छता मंदीर बंदा दू तू एना एक महिना पहला औने एक महिना पछी लेबर पार्टी दू नीउस्पेपर होई अथवा तो लिब्रल पार्टी दू नीउस्पेपर होई ए बद्दार लोको भर पेट वखान एन्यूस्पेपर मह करे लाता है अले बद्धी चैनल नी अंदर पहली दस आइटम सारा मा सारी केवाए तो लबबग घणा बदा दि विश्व सुधी ए दस आइटम नी पेली बीजी पेली बीजी आइटम ए मंदिर नी अंदर आवती है ती अले जो इने घड़ा बदा लोक बहुत प्रभावित था ता रिचर्ड ब्रैंसन ए पोते वर्जिन एट्लांटिक एरलाइन्स चे अब जो बती मानस चे एना पोते माल संतो ना नियम सामड़ा के संतो ना जीवन मा निरलोब, निस्वाद, निस्ने, निर्मान, निश्काम अबदा वर्टो छे अले नो अर्थ पोते समझा निर्मान वर्तमान नींदर आपने कोई पन प्रगानू अभिमान नती राखवानू आ मंदीर जोयू अले मंदीर जोया यद्यापी ये भले तमना वर्त्मान आपेला छे के अ पानच वर्तमान मा भत्यान न कंधिर निर्मानी पण आपेलाू छे पड़ मनेव लागे Čे या नियूक्गाऑ अले तैमल केम टैम्स कोई Hag Symphony spent स्वाभिमान चे थोगु जोई इतला बदा राजी थी गया था हिंदू जा ए बहु मोटा उद्योक पती चे अशोक लेलेंड अपड़ा देश्टी अंदर पंचे ट्रकों चाले चे नमालिक पंचे विदेश्णी अंदर पंचे सोथ पहिसादर महांसों मा पड़ेनू आगलन पंचे विदेश्टी अंदर रहु चूँ अले बोटे बागे हुँ जोतो हो के भारत वीशे बहु सारू आलों को टेली विजन नी अंदर आपता है थी भारत नी गरीबी होई भारत मा रोक चाड़ों होई अथवा तो आबधी वातो भारत मा अंदर श्रद्धा चे भारत म गंद की चे इवा तो आवे पर सारी वातों भाग्ये जावे पर आपांत्री स्वरस पच्या सुखद अनूब उठाई चे अबे मेना थी उन टीवी मा जोव चू कि आपड़ी भारत ये संस्कूरती विशे अईबधी वातों करें चे आज लंडन लिए दर लंडन मा मंदीर स्कूल और कॉलेज ना चोकराओ आ हिंदु धर्मा सुखे भारतिय संस्कूरती सुखे ए जानवा माटे एमना स्कूल नी अंदर कॉलेज मा एमने जो रिलिजन विशे राक्यों होग होई तो आपणा मंदीर आवे और मंदीर आवे ने राजी थाए एमना अतिती सत्कार प्रसन थाए पची जे मायाड़ू पड़ू छे लोको बहु शान्तिती सम्झावे ए जोन अतिशे प्रसन थाए शेवानी जे भावना जेरी ते मंदीर थायार थाए जो लोको जाने तो एना मानियम आवतू न थी क्या बदा वॉलंटियर्स चे निशूल्ख पणे एह मंद एमा पईसा आपता हुए बड़ अहिया गणालोको आविरीते काम करे छे अना नाम नानी सेवा करे कितली मूटी बाच्छे त्या रोइद भाई डेंटिस्ट चे अने दीपक भाई डेंटिस्ट चे लबग पचीश वरस्ती दर रिवारे त्या बदा चे आवे एने करें डेंटिस्ट तरीके और अडिनरी डेंटिस्ट नाती खरे खरा चे तो आवा तो कड़ाबता सेकडो हचारो प्रसंगो चे आने जिटला मुलाकाती महत्रा आवे चे तो इलोको भारत्नी आभी एक विशिष्ट प्रकारनी संस्कूरूती जोने बहु पते राजी थाई आजे महान्सवामी माहराआज ए पर्ण प्रमुह्प प्रमुवप तका का चाले रहा अजे। आजे ए मनिश्रानीं अंदर प्रमुप स्वामी माहराज ज właściटला के भाता थास्त अचाद। ऴंत्ता महान्सवामी माliers हाज्र नीयंधर पर्ण चालें छे। अत्यारे दभग सात्ती आट पत्थर नामटा शिखर्बत मंदिरो एमनी गाइडेंस नी चे तैया रथाई जे अत्यार सुधी नी अंदर हरी मंदनी संक्या कदाच स्वाजेटली पन पुची गई आशे अने बत्थेश ठेका ने बाड मंदर, किशोर मंदर, योक मंदर, भालिका मंदर, किशोरी मंदर, यूती मंदर अने वडिल मंदर इमने बत्थेश ठेका ने पुच्टी आपे चे सामाजिक संस्कारो, नहितिक संस्कारो अने अध्यात्मिक संस्कारो तो ए रिते पालते संस्क्रीती विदेश मा चे प्रवर्तन थोयूं छे एमा संतो नो एबाव मोटो फाड़ों छे स्वामिनारायन भगवाननी जय